नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel RahulExamRays पे। दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए नदियों से संबंधित प्रश्न लेके आया हूं जो कि हर COMPTATIVE EXAM में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैंने नदियों से संबंधित सारे प्रश्न इंक्लूड कर रखे हैं जो कि आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो क्वेश्चन आप लोग को COMPTATIVE EXAM में देखने को मिलेंगे वह इन्हीं वीडियो में से मिलेंगे। तो दोस्तों टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। अगर दोस्तों आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साइड में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चंस की ओर, देखते हैं क्वेश्चंस क्या हैं। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी हैं? तो बताइए फ्रेंड्स, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी हैं? तो कौन सी है दोस्तों? गंगा व ब्रह्मपुत्र। दोस्तों जो गंगा की लंबाई है कितनी है? 2525 किलोमीटर। और भारत में गंगा की लंबाई कितनी है? 2071 किलोमीटर। जो ब्रह्मपुत्र नदी है दोस्तों वो तिब्बत के मानसरोवर झील से निकलती है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है? तो बताइए फ्रेंड्स, किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है? तो किस नदी तट पर दोस्तों? अलकनंदा नदी तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यहाँ पर केदारनाथ मंदिर किस नदी तट पर स्थित है? मंदाकिनी नदी तट पर, ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। यमुना नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो बताइए फ्रेंड्स, यमुना नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? बंदरपूंछ, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। दोस्तों यमुना नदी का प्राचीन नाम कालिंदी नदी है, ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। और यमुना नदी की सहायक नदियां हैं कौन कौन सी दोस्तों? चंबल, बेतवा और केन नदी। तो इन क्वेश्चनों को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। गंगा की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान से होता है वह कौन सी नदी है? तो बताइए फ्रेंड्स, गंगा की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान से होता है वह कौन सी नदी है? तो कौन सी नदी है दोस्तों? वह गोमती नदी। दोस्तों जो गोमती नदी है इस, इसका उद्गम यूपी के पीलीभीत स्थित गोमत ताल से होता है। और दोस्तों जो गोमती नदी है इसको फुलहर झील के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये सब आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? तो बताइए फ्रेंड्स, भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? तो कहाँ से निकलती है दोस्तों भागीरथी नदी? गौमुख से। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो बताइए फ्रेंड्स, बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? पद्मा। पद्मा के नाम से बांग्लादेश में गंगा को जाना जाता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। वह नदी जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है वह कौन सी नदी है? तो बताइए फ्रेंड्स, वह नदी जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है कौन सी है? तो कौन सी नदी है दोस्तों वो? मंदाकिनी नदी। और जो मंदाकिनी नदी है दोस्तों, इसी नदी पर केदारनाथ मंदिर स्थित है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस स्थान पर अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम होता है? तो बताइए फ्रेंड्स, किस स्थान पर अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम होता है? तो किस स्थान पर दोस्तों? देवप्रयाग में। देव देवप्रयाग में अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम होता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों questions exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप लोग को जो भी क्वेश्चन है इन्हीं क्वेश्चनों में से देखने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन दोस्तों, कौन सी नदी गंगा नदी के बाएं से मिलती है? तो बताइए दोस्तों, कौन सी नदी गंगा नदी के बाएं से मिलती है? तो कौन कौन सी नदियां हैं दोस्तों जो गंगा के बाएं से मिलती हैं? गोमती, गंडक, घाघरा और कोसी नदी, ये है गंगा के बाएं ओर से मिलती हैं। और दोस्तों गंगा के दाएं ओर से कौन सी नदी मिलती हैं? तो यमुना, सोन और टोंस नदी, ये गंगा के दाएं ओर से मिलती हैं। तो ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल विभाजन का कार्य करती है? तो बताइए फ्रेंड्स, कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल विभाजन का कार्य करती है? तो कौन सी श्रेणी है दोस्तों? कैमूर की पहाड़ियाँ। जो कैमूर की पहाड़ियाँ हैं यमुना और सोन के मध्य जल विभाजन का कार्य करती हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जानते हैं? तो बताइए दोस्तों, भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जानते हैं? तो किस नाम से जानते हैं दोस्तों? ब्रह्मपुत्र नाम से। ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से यरलुंग जंगबो नदी को भारत में जानते हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
तिब्बत मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह कौन सी नदियां हैं? बताइए फ्रेंड्स, तिब्बत मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह कौन सी नदियां हैं? तो कौन कौन सी नदियां हैं दोस्तों? ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौन सी नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है? तो बताइए फ्रेंड्स, वो कौन सी नदी है जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है? तो कौन सी नदी है दोस्तों वो? दिव्यांग, कमेंग और लोहित नदी। दिव्यांग, कमेत और लोहित नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जाना जाती है? तो बताइए फ्रेंड्स, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो किस नाम से जानी जाती है दोस्तों? सांगपो। सांगपो के नाम से ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में जानी जाती है। दोस्तों जो ब्रह्मपुत्र नदी है वह तिब्बत, भारत और बांग्लादेश से होकर बहती है। दोस्तों ये बातें भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो क्वेश्चन है दोस्तों, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? तो बताइए फ्रेंड्स, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? तो किस नदी की दोस्तों? ब्रह्मपुत्र नदी की। जो ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी कौन है दोस्तों? मानस नदी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नर्मदा नदी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच बहती है? बताइए फ्रेंड्स, जो नर्मदा नदी है वह किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच बहती है? तो किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच बहती है दोस्तों? सतपुड़ा व विंध्याचल पर्वत श्रृंखलाएं, इनके बीच में नर्मदा नदी बहती है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नर्मदा और ताप्ती नदी किस घाटियों से होकर बहती हैं? तो बताइए फ्रेंड्स, नर्मदा और ताप्ती नदी किस घाटियों से होकर बहती हैं? तो किन घाटियों से होकर बहती हैं दोस्तों? ये रिफ्ट वैली, भ्रंश घाटियों से होकर बहती हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो बताइए फ्रेंड्स, अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो कौन सी नदी का उद्गम होता है दोस्तों? नर्मदा नदी का। नर्मदा नदी का उद्गम अमरकंटक से होता है। दोस्तों जो नर्मदा नदी है दोस्तों वह एमपी की सबसे बड़ी नदी है और इसको मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर दोस्तों।
गोदावरी नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो बताइए दोस्तों, गोदावरी नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो कौन कौन सी हैं दोस्तों? इंद्रावती और प्रणहिता, जो कि गोदावरी नदी की सहायक नदियाँ हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि आप लोग का आज का आखिरी प्रश्न है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो बताइए दोस्तों, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी है दोस्तों? गोदावरी, जिसकी लंबाई कितनी है दोस्तों? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। जो गोदावरी नदी है ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। और जो गोदावरी नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी दोस्तों? पेनगंगा, इंद्रावती और प्रणहिता। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों ये थे आज के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये नदियों से संबंधित प्रश्न हर COMPTATIVE EXAM में पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग इनको ध्यान से नोट डाउन कर लीजिएगा और एग्ज़ाम के टाइम पे रिवीजन कर लीजिएगा। इससे बाहर कुछ क्वेश्चन नहीं आएंगे दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों को काफ़ी पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। तब तक दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम।